नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव को लेकर। बिहार में इस साल होने वाले पंचायत चुनाव के आसार फिलहाल तो नहीं दिख रहे हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि चुनाव नहीं होंगे। चुनाव तो होंगे, लेकिन वर्तमान में प्रदेश में कोरोना महामारी के कारण चुनाव कराने पर सहमति नहीं बनी है। लेकिन तत्काल चुनाव नहीं होने का मतलब ये नहीं है कि मौजूदा पंचायत प्रतिनिधियों का अधिकार खत्म हो जाएगा। उनके पास अब भी अधिकार है। राज्य सरकार उनके परामर्शी समिति का हिस्सा बनाएगी, जो कि 16 जून से परामर्श समिति के तौर पर गांव की सरकार के रूप में काम करेगी। आपको बता दें कि वर्तमान पंचायत प्रतिनिधि साल 2016 में चुने गए थे। उनका कार्यकाल इसी साल 15 जून से 30 जून के बीच में समाप्त हो रहा है। कायदे से इनका चुनाव साल 2021 के मार्च अप्रैल में समाप्त हो जाना चाहिए था, लेकिन ईवीएम को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग और भारत निर्वाचन आयोग में झगड़ा और फिर कोरोना की दूसरी लहर की शुरुआत से पानी फेर दिया। जून में मानसून की शुरुआत हो जाएगी। ऐसी स्थिति में ग्रामीण क्षेत्रों में चुनाव कराना एक कड़ी चुनौती है। कोरोना और मानसून जैसी समस्याओं को देखते हुए सरकार ने वैकल्पिक व्यवस्था पर विचार प्रारंभ किया है, जिसमें अब यह तय हुआ है कि पंचायत के चुने हुए प्रतिनिधियों का कार्यकाल नहीं बढ़ेगा। इनके स्थान पर परामर्शी समिति पंचायतों का कामकाज देखेगी। बिहार में 16 जून से पंचायतों के परामर्शी समिति का काम शुरू कर देगी। पंचायती राज कानून में संशोधन किया जाएगा। अधिनियम 2006 में धारा चौदह, उनचालीस, छियासठ और बानवे में संशोधन किया जाएगा। हालांकि अब तक यह तय नहीं है कि परामर्शी समिति की जिम्मेवारी किसको दी जाएगी, परामर्शी समिति में कौन-कौन लोग रहेंगे, यह अध्यादेश में प्रस्ताव किया जाएगा। कैबिनेट में पंचायती राज विभाग को अध्यादेश तैयार करने की जिम्मेवारी सौंपी गई है, जिससे वर्तमान जनप्रतिनिधियों को शक्ति देने की योजना है। चर्चा है कि अधिकारियों और मौजूदा त्रिस्तरीय जनप्रतिनिधियों को मिलाकर परामर्शी समिति गठित होगी। अनुमान लगाया गया है कि ब्लॉक स्तर पर सीओ और बीडीओ पंचायत प्रतिनिधियों के साथ मिलकर परामर्शी समिति चलाएंगे। हर दो या तीन महीने में इसकी बैठक तय की जाएगी। इस मीटिंग में विकास योजनाओं की रूपरेखा तय होगी, उसी हिसाब से फंड और अलॉटमेंट भी किया जाएगा। उसी तरह से जिला स्तर पर डीएम परामर्शी समिति का संचालन कर सकते हैं। सरकार के इस फैसले से साफ हो गया है कि राज्य निर्वाचन आयोग अगले छह महीने चुनाव कराना नहीं जा रहा है। ऐसे में चुने हुए ढाई लाख से अधिक त्रिस्तरीय जनप्रतिनिधियों के साथ स्थानीय प्राधिकार चुनाव में चुने जाने वाले विधान पार्षदों के भविष्य भी अधर में लटक गया है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो चर्चा है कि अब राज्य निर्वाचन आयोग अगले साल नगर निकाय के साथ त्रिस्तरीय पंचायतों का चुनाव भी कराने पर विचार कर रहा है। हालांकि इस पर अब तक कोई अंतिम रूप से निर्णय नहीं लिया गया है। बिहार में पंचायत प्रतिनिधियों को लेकर राजनीतिक पार्टियों के अलग अलग मत थे। एक तरफ जहां राजद जनप्रतिनिधियों के कार्यकाल में विस्तार की बात कर रही थी, तो वहीं बीजेपी के सांसद भी जनप्रतिनिधियों के कार्यकाल में विस्तार की बात कही थी। इतना ही नहीं, बिहार एनडीए के साथी और हम और वीआईपी नेता भी बिहार में पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल में विस्तार की बात कह चुके हैं। लेकिन नीतीश सरकार ने बीच का रास्ता निकाला है। नीतीश सरकार ने इस फैसले के बाद पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि समय पर पंचायत चुनाव नहीं होने के कारण पंचायतों में परामर्श समिति का गठन करने वाले जैसे कैबिनेट फैसले लेने के लिए नीतीश कुमार को धन्यवाद। परामर्श समितियों में वर्तमान पंचायत सदस्यों के साथ साथ विधायक के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे, जिससे गाँव का विकास बाधित नहीं होगा। लोकतंत्र की जय। तो यह था आखिरी का जो ट्वीट था वो जीतन राम मांझी का था। जीतन राम मांझी भी लगातार पंचायत चुनाव को लेकर मीडिया में सुर्खियों में बने रहे थे। अब जो फैसला आया है इसमें नीतीश कुमार ने बीच का रास्ता निकाला और परामर्श समिति बनाने की बात कही है। तो ये थी पंचायत चुनाव को लेकर जुड़ी हुई खबरें। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।